हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी सहेलियाँ बहुत ही अच्छी होंगी, बहुत ही प्यार से होंगी। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ मेरे इवनिंग का रूटीन। शाम के वक्त मेरा कैसा रूटीन होता है, दो घंटे में मैं क्या क्या करती हूँ, और ये जो रूटीन मैं शेयर कर रही हूँ वो ऑलमोस्ट चार बजे से लेकर के छः बजे के बीच का है। तो इस समय मैं बना रही हूँ बहुत ही अच्छा नाश्ता। एक्चुअली मैं बिहार से हूँ तो बिहार में बहुत अच्छा नाश्ता बनाया जाता है और बेसिकली चूड़ा जो पोहा होता है ना, उससे काफ़ी सारी वैरायटी के डिशेस बनते हैं वहाँ पे। जैसे कि बिहार में चूड़ा दही खाया जाता है, चूड़ा का भूजा खाया जाता है, तो अलग अलग तरह से इसको हम लोग खाते हैं। पोहा भी खाती हूँ मैं, क्योंकि एट प्रेजेंट मैं जो है वो मैं रहती हूँ इंदौर में। तो देखिए फ्रेंड्स, मुझे आता तो सब कुछ है, लेकिन आज मैं जो नाश्ता बना रही हूँ ना वो बच्चों की डिमांड पे बना रही हूँ। और ये जो स्नैक है ना, ये बिहार में बहुत ही ज़्यादा फ्रिक्वेंटली खाया जाता है और ये है मटर वाला भूजा। अब देखिए फ्रेंड्स, जो मटर, हरे मटर आते हैं ना, वही वाला भूजा मैं इस वीडियो में बना रही हूँ और आपको दिखा रही हूँ। सबसे पहले कढ़ाई में मैंने तेल लिया है, उसमें डाला है मैंने चूड़ा, यानी चूड़ा जो पोहा होता है ना वही वाला डाला है मैंने। ये भिगोया हुआ नहीं है, डायरेक्टली मैंने इस कढ़ाई में डाला है। इसको बहुत ही पेशेंसली जो है मीडियम फ्लेम पे, ना कम ना ज़्यादा, आपको भूनते रहना है लगातार, नहीं तो ये बहुत जल्दी नीचे लग जाता है कढ़ाई में। जबकि मेरा जो कढ़ाई है वो लोहे का है, भारी है, इसका जो तल, तवा है, यानी नीचे का जो इसका बेस है वो काफ़ी भारी है, हेवी है, लेकिन फिर भी ध्यान देना पड़ता है वरना ये जल जाती है। तो देखिए मैंने भूजा जो है वो बना लिया है, उसमें हल्का सा नमक मिलाया है और वो जैसे जैसे आप भूनते जाओगे ना, कुरकुरी होती जाती है, लाइट होती चली जाती है, बहुत हल्की हो जाएगी, तो आप समझ जाओगे कि ये भूजा पक्के रेडी हो गया है। तो उसको मैंने साइड में चूल्हे पे रख लिया। दूसरे वो चूल्हा फ्लेम बंद है, उसमें बस मैंने ठंडा होने के लिए डाला है प्लेट में। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई में जो है डाला है मटर थोड़े से तेल के अंदर, और मैं डाल रही हूँ इसमें कच्चा प्याज और साथ ही साथ जो मिर्च आती है तीखी वाली वो भी मैं काट के इसमें डाल रही हूँ। बच्चे जो हैं मिर्ची नहीं खाते हैं, इसलिए मैंने स्लाइस करके डाला है बीच से, अदरवाइज़ इसको छोटे छोटे पीसेस में करके डाल सकते हो, उससे और अच्छा लगता है। और इसको ढक ढक कर कम फ्लेम पे, बिल्कुल मीडियम नहीं, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसको पकाते रहना है। तो मटर अच्छे से पक जाएंगी और प्याज इतना ही भूनना है हमें कि प्याज का कलर चेंज हो जाए, उसको बहुत ज़्यादा ब्राउन तो करना ही नहीं है, वरना मज़ा नहीं आएगा। तो बस इसको मैं ढकते ढकते इस तरह से भून रही हूँ। साइड बाय साइड में काम भी करते रहती हूँ, जैसे प्याज वगैरह तो मैं काम करते करते ही काट लेती हूँ, तो मैं वही कर रही हूँ। मेरी छोटी वाली बेटी यहाँ वहाँ जा रही है, आ रही है, मुझे देख रही है, क्योंकि वो भी ये चीज़ खाती है। तो उसके अलावा आज जो है मेरी बेटी का ऑफ भी है, जैसे कि उसके एग्ज़ाम चल रहे हैं ना, तो लीव प्रिपरेशन उसको बीच बीच में मिल रहा है स्कूल से। तो आज वो स्कूल नहीं गई थी, तो घर पे बैठा के मैं उसको अच्छे से पढ़ाती हूँ। मतलब स्कूल नहीं भी जाती है तो मैं कोशिश करती हूँ कि स्कूल के आवर्स का हाफ जितना भी टाइम होता है वो घर पे पढ़ाई में दे दे एटलीस्ट।
चाहे वो बीच में ब्रेक ले या फिर कुछ भी ले। और अभी तो फाइनल एग्ज़ाम है तो मैं उसके पीछे ही लगी रहती हूँ। तो वो अभी पढ़ाई कर रही है। मेरा यहाँ पे जो नाश्ता है वो बन के रेडी हो गया है। बहुत टेस्टी लगता है। आप इसमें स्वाद के अनुसार बाद में नमक एडजस्ट कर लीजिएगा। और इसको बस अब हम करने जा रहे हैं नाश्ता। इसके साथ चाय बहुत मस्त है, चाय वगैरह बढ़िया लगता है। और ठंड में तो ये नाश्ता जो है सीजनल है, तो जैसे कि हरे मटर आते हैं मीठे मीठे, तो बहुत ही अच्छा ये भूजा बनकर रेडी होता है। अब जैसा कि मैंने कहा था स्टडी ब्रेक मैं बेटी को देती रहती हूँ, तो बीच में जो है नाश्ता पकड़ा दिया है, बुक्स वगैरह साइड में रख लिया है। दोनों बच्चे जो हैं वीडियो गेम में कुछ गेम्स वगैरह सर्च कर रहे हैं। और मेरी छोटी बेटी भी ना काफ़ी एंजॉय करती है, वो मटर नहीं खाती है बट वो चूड़ा जो है ना, पोहा जो फ्राइड पोहा है वो खा लेती है। तो दोनों ही काफ़ी अच्छे से अपना एंजॉय कर रहे हैं नाश्ता। और मैं अपना नाश्ता फिनिश करके आ गई हूँ छत पे, क्योंकि मैं, मुझे ना प्लांटिंग बहुत पसंद है, फूल वगैरह मुझे काफ़ी पसंद है और मैं करती रहती हूँ गार्डनिंग का काम। तो अभी जो है इसमें पानी देना था। काफ़ी सारे फ्लावर्स ऐसे हैं जिसमें छोटे छोटे से ना कीड़े लगे हैं, तो उसको भी मैं ना टाइम टू टाइम इसमें जितना हो सके पेस्टिसाइड्स वगैरह, खाद पानी वगैरह देना पड़ता है टाइम टू टाइम इनको बचाने के लिए। इनकी भी केयर बच्चों की जैसी करनी पड़ती है। तो देखिए वही मैं दवाई डाल रही हूँ और सभी में छिड़काव कर दूँगी, पानी डाल दूँगी। तो ये था मेरा आफ्टरनून का रूटीन। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और अगर प्लीज़ अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करके जाना और कमेंट करके बताना अगर कुछ भी अच्छा लगा हो, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो। नेक्स्ट टाइम फिर से मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ और बहुत ही इंटरेस्टिंग सी मेरी लाइफ स्टाइल के साथ, जो आपको भी होपफुली बहुत पसंद आएगी। तो अपना पूरा ध्यान रखिएगा। Bye bye friends, take care.